दोस्तों दिसंबर का महीना बहुत ही खास होता है आए जानते हैं दिसंबर में पढ़ने वाले सभीवरत और त्योहार की सभी तारीक और दिन दोस्तों बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर कर ले दोस्तों यह महीना जगत के पालनहार भगवान श्री कृष्ण को समर्पित होता है इस महीने में भगवान श्री कृष्ण की विशेश पूजा अर्चना की जाती है सनातन शास्त्रों में नहित है कि भगवान श्री कृष्ण ने मार्ग शीर्ष महीने में ही अपने शिशे अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था इस महीने में ही विवाः पंचमी मनाई जाती है इसके अलावा कई अन्य प्रमुक रत्योहार भी मार्ग शीर्ष महीने में मनाये जाते हैं दोस्तों सभी त्योहार और तारीक इस प्रकार है अगर आप लिखना चान है तो लिख सकते है 5 दिसंबर को कालभेरब जयनती है इस दिन भगवान शिप के रौदर रूप काल भेरो देव की पूजा की जाती है साथी 5 दिसंबर को मासिक क्रिष्ण जन्माश्टमी है 8 दिसंबर को उत्पना एकादशी है इस दिन भगवान विश्नु की पूजा की जाती है ये पर्वर वर्ष मार्ग शीर्श माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को मनाया जाता है 10 December को प्रदोश वृत है यह वृत हर महीने कृष्ण और शुकल पक्ष की तरयोदशी तितिधी को रखा जाता है इस शुबवसर पर भगवान शिव की पूजा की जाती है 11 दिसंबर को मासिक शिवरात्री है हर महीने कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिति को मासिक शिवरात्री मनाई जाती है इस दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है शिव पुरान में नहीं थे कि इस दिन ही भगवान शिव और माता पार्वती परिन्य सूत्र में बंदे थे 12 दिसंबर को मार्ग शीर शमा वस्या है इस दिन पूजा जब तब और दान किया जाता है 16 दिसंबर को धनू संक्रांती है इस दिन सूर्य देव व्रिश्चिक राशी से निकल कर धनू राशी में प्रवेश करेंगे इस दिन से खर्मास शुरू होगा खर्मास के दिनों में कोई भी शुब काम नहीं किया जाता है इस दिन विनायक चतुर्थी भी है 17 दिसंबर को विवापंच्मी है इस दिन ही भगवान श्री राम और माता सीता परिण्य सूत्र में बन दे थे 18 दिसंबर को सुब्रहमन्य शष्ठी, सकंग शष्ठी और चंपा शष्ठी भी है 20 दिसंबर 2023 को मासिक दुर्गाश्टमी है ये दिन जगत जन्नी आदिशक्ती माध दुर्गा को समर्पित होता है 22 दिसंबर को गीता जयन्ती है शास्त्रों में नहित है कि मार्कशीर्श माह के शुकल पक्ष की एक आदशी तिथी को भगवान श्री कृष्ण ने अपने शिश्य अर्जुन को गीता उपदेश दिया था इस दिन ही मोक्षदा एक आदशी है 23 दिसंबर को मत्स्यद्वादशी है 24 दिसंबर को मासिक कार्तिगाई है 25 दिसंबर को प्रदोश वरत है इस दिन भगवान शिव की पूझा उपासना की जाती है सत्य ही उनके निमित व्रत रखा जाता है इस दिन रोहिनी व्रत भी है 26 दिसंबर को दतात्रे जयनती तरिपुर भैरवी जयनती और अननपूरना जयनती है इस दिन मार्गशीर्श पूर्नेमा है इस दिन पूजा जब तप और दान करने का विधान है 26 दिसंबर को ही मार्क शीर्षपूर निमा है इसके अगले दिन से पौश महीने की शुरुवात हो रही है 27 दिसंबर को मंडला पूजा है और 30 दिसंबर को अखुर्थ संकष्टी चतुर्ती है दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए धन्यवाद